हेलो दोस्तों, तो हम बात करने वाले हैं covid-19 में प्लाज्मा थेरेपी जो कोरोना वायरस के इलाज में बनी है और इसका तरीका क्या है, किस तरीके से जो है करी जाती है, वो आज हम बात करने वाले हैं। कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति जब ठीक हो जाता है तो कम से कम 28 दिन के अंतराल पर वो अपना प्लाज्मा डोनेट कर सकता है। स्वस्थ हो चुके मरीज के शरीर में एंटीबॉडी बन जाती है जो उस वायरस से लड़ने में सक्षम हो जाती है और प्लाज्मा के जरिए इससे दूसरे रोगों में भी एंटीबॉडीज़ पैदा होने लगती है। ठीक है, plasma therapy for corona virus. Corona virus का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। कोरोना वायरस देखिए बढ़ता जा रहा है, पच्चीस हज़ार चौबीस हज़ार के समथिंग में जो संख्या इसमें पार हो चुकी है। वैज्ञानिक जो है, जो दुनिया भर के वैज्ञानिक हैं वो सब इसी चीज़ में लग रहे हैं, कुछ ना कुछ ढूंढने में लग रहे हैं। तो राजधानी जो है आपकी, ठीक है ना, राजधानी की दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को पत्रकार के सामने जो है बात की और प्लाज्मा थेरेपी की मदद से चार मरीजों के सही होने का उत्साहवर्धक नतीजा यहाँ पर दिया है। कुछ और गंभीर रूप से संक्रमित लोगों को भी प्लाज्मा थेरेपी दी जाएगी। ऐसे में लोगों में उत्सुकता है कि प्लाज्मा थेरेपी कोरोना वायरस के इलाज में मददगार साबित हो रही है। ठीक है, किन मरीजों के जरिए हो सकता है इलाज और को, मतलब कौन सा इलाज में सहायक होते हैं वो थोड़ा समझ लीजिए। इस थेरेपी में जो लोग कोरोना वायरस से जंग को मात दे चुके हैं उनके खून से प्लाज्मा निकाला जाता है। खून से जब प्लाज्मा निकाला जाता है इसके बाद उसे को, दूसरे कोरोना वायरस संक्रमित रोगी को डोनेट कर दिया जाता है। मतलब जो व्यक्ति सही हो चुका है उसकी बॉडी से प्लाज्मा लेकर दूसरे बॉडी में इंजेक्ट करा, करा जाएगा। बता दें कि जिन लोगों में कोरोना वायरस का संक्रमण ठीक हो जाता है उनके शरीर में उस वायरस के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता बन जाती है। मतलब उस रोग से लड़ने की या क्या कहते हैं कोरोना वायरस से लड़ने की क्या होती है, क्षमता बढ़ जाती है। ठीक है, जब प्लाज्मा डोनेट करते हैं उनके ब्लड से प्लाज्मा को अलग कर दिया जाता है और स्वस्थ चुके मरीज मरीज में एंटीबॉडी बन जाती है, उस वायरस से लड़ने में सक्षम होती है और दूसरे रोगी भी एंटीबॉडीज़ पैदा होने लगती है उनके शरीर में। देखिए इससे संबंधित जो खबरें हैं वो क्या हैं। दांत दर्द से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकता है, वो है लौंग। ये थोड़ी अलग जानकारी है लेकिन मैंने दे दी, कोई बात नहीं। ठीक ठीक हुए लोग कितने दिन बाद बात कर सकते हैं, बात कर सकते हैं प्लाज्मा डोनेट। ठीक है, प्लाज्मा डोनेट कितने दिन बाद कर सकते हैं, तो कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति जब ठीक हो जाता है तो 28 दिन के अंदर अंदर यहाँ पर कर सकते हैं। आईसीएमआर से इजाज़त मिलने के बाद दिल्ली, केरल और कर्नाटक जैसे राज्यों में लोगों को प्लाज्मा थेरेपी देने की प्रक्रिया प्लाज्मा थेरेपी देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने इस थेरेपी को जो है बेहतर माना है। भारत के अलावा जो दूसरे देश हैं, अमेरिका हो गया, इंग्लैंड हो गया, है नी, तो यहाँ पर प्लाज्मा थेरेपी पर परीक्षण स्टार्ट हो चुके हैं। चीन ने भी दावा किया है कि प्लाज्मा थेरेपी की मदद से वे कई मरीजों को ठीक हो चुके हैं। इस थेरेपी में किसका हो सकता है इलाज, किसका इलाज यहाँ पर हो सकता है, तो प्लाज्मा थेरेपी का इस्तेमाल करने का दिशा निर्देश जारी किए गए हैं कि किस पर आप जो है उसे लागू कर सकते हो। हर किसी व्यक्ति पर यह लागू नहीं किया जा सकता। लोग कोरोना वायरस से गंभीर रूप से प्रभावित हैं, जिन्हें सांस लेने में ज़्यादा तकलीफ हो रही है, उन मरीजों को प्लाज्मा दिया जा सकता है। एक डोनर प्लाज्मा का इस्तेमाल दो से पाँच मरीजों को ठीक किया जा सकता है। हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो एक मरीज़ को ठीक करने के लिए 200 से 250 मिलीलीटर प्लाज्मा की ज़रूरत होती है। प्लाज्मा की ज़रूरत होती है। वही इस थेरेपी के इस्तेमाल में तीन से सात दिनों तक भीतर ही मरीज जो हो जाता है स्वस्थ हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये है आपका तरीका, किस तरीके से जो है व्यक्ति को सही किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। और देखिए ये जो है एक जो है सामने आई है ये चीज़ कि यहाँ पे ये थोड़ा बहुत कारगर इसमें साबित हुआ है सही करने के मामले में, ठीक है। ओके, वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस प्रकार की जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप जो है जल्दी से जल्दी जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.